मैं सिद्धार्थ प्रभाकर। डियर स्टूडेंट, जैसे कि आप लोगों को पता है कि सेक्सुअल reproduction flowering plants जो होता है चैप्टर मैं आपको कंप्लीट कर रहा हूँ धीरे धीरे। इसमें स्टूडेंट जो होता है कि आज हम लोग दो टॉपिक को डिस-, अ, डिस्कस करेंगे, या फिर आप कह सकते हैं दो टॉपिक हम लोग कवर करेंगे। फर्स्ट जो होता है आपका टॉपिक होगा Artificial hybridization। सेकेंड जो आपका टॉपिक है स्टूडेंट वह है आपका Double fertilization। दो टॉपिक हम लोग डिस्कवर करें, अ, दो टॉपिक को जो होता है स्टूडेंट हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आप देखेंगे कि दो टॉपिक डिस्कस करने के बाद जो होता है कि आपका जितने भी, अ, प्री जो होता है कि स्टूडेंट फर्टिलाइजेशन से, अ, प्री इवेंट जो होता है फर्टिलाइजेशन के थे वह सब जो होता है आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो स्टूडेंट आइए देखते हैं कि Artificial hybridization देखिए क्या है। आपको पता है कि एनसीईआरटी ही डिस्कस करेंगे हम लोग। क्या करेंगे, एनसीईआरटी ही स्टूडेंट जो होता है कि डिस्कस करते हैं। ठीक करा कि it is a crop improvement programme, यानी कि Artificial hybridization जो होता है स्टूडेंट एक तरह का क्रॉप इंप्रूवमेंट प्रोग्राम होता है। यानी कि हम क्या करते हैं कि जो क्रॉप होता है स्टूडेंट इसमें हम लोग जो होता है कि इंप्रूवमेंट करके अलग-अलग वैरायटी को डेवलप कर लेते हैं। In which desire pollen grain, इसमें होता क्या है कि Artificial hybridization में हम अपने अकॉर्डिंग जो होता है डिजायर पॉलन ग्रेन का सिलेक्शन करते हैं और उसका यूज़ कर लेते हैं किसमें, पॉलिनेशन में। ठीक है, पॉलिनेशन जो होता है कि हम कराएँगे और इस पॉलिनेशन में क्या होता है कि हम अपने अकॉर्डिंग जो होता है पॉलन ग्रेन को सेलेक्ट कर लेते हैं डिजायर। ठीक स्टूडेंट देखिए क्या Artificial hybridization की कुछ स्टेप है। फर्स्ट स्टेप होता है स्टूडेंट इमेस्कुलेशन। इमेस्कुलेशन जो होता है एक तरह का प्रोसेस होता है removal of anther, that is called emasculation. Emasculation में क्या करेंगे देखिए, removal of anther from the bisexual flowers, यानी कि बाइसेक्सुअल फ्लावर्स। बाइसेक्सुअल फ्लावर का मतलब ऐसा फ्लावर्स जिसमें क्या होगा कि एंथर होगा प्लस जो होता है स्टूडेंट क्या होगा कि पिस्टिल होगा। तो आपको पता है कि एंथर जो होता है as a male reproductive parts है और पिस्टिल जो होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स है। एक ही फ्लावर्स में दोनों जो होता है पाए जाते हैं, उसे हम क्या कर रहे हैं, बाइसेक्सुअल फ्लावर्स कर रहे हैं। उसमें से हम क्या करते हैं कि एंथर को काट करके रिमूव कर देंगे। ठीक, bud of the female parents before the anther dehiscence, जिससे क्या होता है स्टूडेंट कि जो एंथर है, एंथर पूरी तरह से अभी मैच्योर नहीं हुआ है, उसमें डेहिसेंस नहीं हुआ, पॉलन ग्रेन अलग निकले नहीं है, तभी हम क्या करते हैं उसके एंथर को काट करके रिमूव कर देते हैं। इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं स्टूडेंट हम लोग इमेस्कुलेशन कर रहे हैं। स्टूडेंट क्या है ना कि देखिए कोई भी वीडियो आपको देखने के लिए उससे पहले प्रीवियस वीडियो आपको पता होना चाहिए, प्रीवियस टॉपिक क्या था। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पर जो होता है स्टूडेंट मैं आपको लिंक दे दे रहा हूँ। ठीक है, वहाँ से जो होता है कि आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं, या तो आप जो होता है स्टूडेंट कि टेलीग्राम जो होता है चैनल ज्वाइन कर लीजिए Sidd biology नाम से। ठीक है, Sidd biology, ठीक है, Sidd biology नाम से जो होता है स्टूडेंट टेलीग्राम चैनल भी आपका है। टेलीग्राम पे जो होता है जाइए, वहाँ पे जो होता है Sidd biology सर्च कीजिए, उस ग्रुप को जो होता है ज्वाइन कर लीजिए, उसमें जो होता है स्टूडेंट आपको वीडियो मिल जाएँगे।
तो इमेस्कुलेशन आपको समझ में आ गया। bagging क्या होता है? कह रहा है कि हेयर इमेस्कुलेटेड फ्लावर, यानी कि वह फ्लावर जिसमें क्या किया गया था कि एंथर को काट के रिमूव किया गया था, उसको आप इमेस्कुलेटेड फ्लावर्स कह रहे हैं। उसको हम क्या करते हैं, कवर कर देते हैं फिर, ठीक है। किससे कवर करेंगे स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आता है। कवर करने के लिए जो होता है बैग का यूज़ करते हैं, जैसे हम कह रहे हैं कि बटर पेपर्स होता है, एक तरह का बटर पेपर का यूज़ करते हैं, ठीक है। बटर पेपर से ही बैग बना रहता है, ठीक है स्टूडेंट। तो क्वेश्चन पूछता है कि बटर पेपर का यूज आप कहाँ करते हैं, या फिर bagging में जो पेपर का यूज़ करते हैं उसका नाम क्या है, तो बटर पेपर आपका पता होना चाहिए। बटर पेपर से हम इसलिए उसको जो होता है कवर करते हैं student, to prevent the contamination of its stigma, ताकि जो होता है स्टिग्मा पे किसी भी तरह का कोई कंटामिनेशन ना हो। कह रहा कि विथ अनवांटेड जो होता है पॉलिन्स, और कोई जो होता है स्टूडेंट कि अनवांटेड पॉलिन ना जाए, ठीक है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं उसको bagging कर देते हैं। उसके बाद देखिए क्या करेंगे, पॉलिनेशंस होगा। पॉलिनेशंस में क्या हो रहा है देखिए ध्यान से, पॉलिनेशन। उसके बाद क्या होगा देखिए पॉलिनेशन में कह रहा है कि when stigma जो होता है कि अटेन रिसेप्टिव का मतलब होता है स्टूडेंट की रिसीव कर लेना। जब क्या करेंगे स्टूडेंट कि जो स्टिग्मा है उस स्टिग्मा पे देखिए क्या करते हैं हम लोग, जो पॉलन ग्रेन कलेक्टेड था फ्रॉम मेल पेरेंट्स, यानी कि मेल पेरेंट्स का मतलब ये है कि जो डिजायर था आपका पॉलन ग्रेन, ठीक है, जिस पॉलन ग्रेन को आप पॉलिनेशन में यूज़ कर रहे हैं, ठीक, उस पॉलन ग्रेन को आप क्या करते हैं जो कलेक्ट किए थे डिजायर, अ, मेल पेरेंट्स से, उसे आप क्या करते हैं dusted on the stigma, stigma के ऊपर क्या कर देंगे आप छिड़काव कर देते हैं, ठीक है, जिससे क्या होता है स्टूडेंट की पॉलिनेशन आपका हो जाएगा। उसके बाद दोबारा करते हैं रीबैगिंग, दोबारा उसको क्या कर देंगे हम लोग फ्लावर्स को कवर कर देते हैं, जिसको कहा जाता है कि रीबैगिंग ऑफ द फ्लावर्स. करा इट इज़ अलाउ, जिससे धीरे धीरे क्या होता है स्टूडेंट टू डेवलप होता है द फ्रूट्स. उसके बाद क्या करेगा धीरे धीरे जो होता है पॉलिनेशन कंप्लीट होगा, ठीक है, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, जाइगोट बनेंगे, डेवलपमेंट होगा और जो होता है फ्रूट्स का डेवलपमेंट होगा। फॉर देखिए क्या रहा यूनिसेक्सुअल फ्लावर, अगर जो होता है यूनिसेक्सुअल फ्लावर होगा स्टूडेंट तो there is no need for the emasculation, तो उसमें जो होता है कि इमेस्कुलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि यूनिसेक्सुअल में क्या होगा या तो मेल फ्लावर्स होगा या तो ओनली फीमेल्स होगा, दोनों में से कोई एक होगा, उसको आप इमेस्कुलेशन, उसको आप यूनिसेक्सुअल कह रहे थे, ठीक है। तो अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर होगा तो उसमें इमेस्कुलेशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मेल फ्लावर्स होता है बड्स आर बैग्स जो होता है बिफोर द, uh, फ्लावर ओपन्स, जिससे क्या होगा स्टूडेंट कि जो फीमेल फ्लावर्स आप देख रहे हैं उसे आप क्या करते हैं कि बैग कर देते हैं, यानी कि जैसे ही क्या होगा बड्स निकलेंगे उसे आप ढक देंगे, ठीक है, बिफोर द फ्लावर ओपन, ठीक है, यानी कि फ्लावर्स होता है पूरी तरह से अभी ओपनिंग नहीं हुआ तभी आप उसको क्या करते हैं ढक देते हैं, ठीक है, कवर कर देते हैं। ये यूज़ करेंगे आप कब, ठीक है, यूनिसेक्सुअल में, यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स में, ठीक है स्टूडेंट। तो रीबैगिंग ऑफ द फ्लावर हो गया। स्टूडेंट देखिए क्या डायग्राम से आप समझ लीजिए, देखिए ये कंप्लीट जो होता है स्टूडेंट क्या आपका फ्लावर है। यहाँ आप देख रहे होंगे कि ये जो होता है क्या आपका, ये पेटल्स हो गया, ये जो होता है स्टिग्मा हो गया, एंथर हो गया, ठीक है, स्टेमेंस है, जिसे कार्पेल्स है। तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि मेल एंड फीमेल दोनों पार्ट्स है, यानी कि ये क्या आपका बाइसेक्सुअल फ्लावर है, क्या है, बाइसेक्सुअल फ्लावर है। अब इसमें क्या करना है, इस डायग्राम को देखिए, सीजर यूज कर रहा है स्टूडेंट, कह रहा है कि removal of anther that is called emasculation, ठीक है। एंथर को देखिए यहाँ पे जो होता है काट करके धीरे से क्या करेगा, रिमूव कर देता है, जिसको मैं थोड़ा और ऊपर कर दे रहा हूँ, देखिए यहाँ पे इस पर, ठीक, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इसको एमेस्कुलेशन कर रहा है। यहाँ पे जो होता है कि एंथर को काट के क्या करेगा, रिमूव कर देता है, और यहाँ से जो होता है डिजायरेबल जो पॉलन ग्रेन्स होता है, इस पॉलन ग्रेन को लाएगा और इसके स्टिग्मा पर डाल देगा, ठीक है। ट्रांसफर ऑफ पॉलन हो जाएगा, जिसको आप पॉलिनेशन कहते हैं, ठीक। और जो होता है फिर क्या करेगा, उसको जो होता है कि बटर पेपर से ढक देगा। तो स्टूडेंट आप देख रहे हैं कि ये कंप्लीट जो होता है कि आपका क्या हो गया, Artificial hybridisation हो गया। तो स्टूडेंट देखिए Artificial hybridisation में क्या क्या स्टेप आता है। पहला स्टेप आता है स्टूडेंट, क्या चीज़ पहला स्टेप आएगा, पहला स्टेप जो Artificial hybridisation का होता है वह होता है इमेस्कुलेशन। पहला क्या होगा कि इमेस्कुलेशन कराया जाएगा। दूसरा जो स्टेप आप देखते हैं, दूसरे स्टेप में क्या होता है स्टूडेंट कि उसको bagging किया जाता है। तीसरे स्टेज पे आप देखेंगे कि पॉलिनेशंस कराएंगे। फोर्थ स्टेज पे आप देख रहे होंगे कि रीबैगिंग कर रहे होंगे, ठीक है। तो चार स्टेप होते हैं, चार स्टेप में जो होता है फाइनली आपका Artificial hybridisation कंप्लीट होता है स्टूडेंट, ठीक है। इसमें अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो, कोई कमेंट है, तो आप जो होता है कमेंट बॉक्स में जाइए और जो होता है वहाँ से कमेंट करके मुझे बताइए स्टूडेंट। किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन अगर आपके माइंड में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ से कमेंट करिए, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं हम लोग Double fertilization. ये देखिए क्या है student, double fertilization. Double fertilization आप जो देख रहे हैं, Double fertilization से ही आपको पता चल जा रहा होगा कि फर्टिलाइजेशन होता है स्टूडेंट कितने बार हो रहा, दो बार हो रहा। उसे हम क्या कर रहे हैं, Double fertilization कर रहे हैं। जैसे देखिए क्या है, पहला पॉइंट देखिएगा स्टूडेंट। स्टूडेंट देखिए क्या है कि Double fertilization आपको तभी समझ में आएगा, या फिर कोई भी टॉपिक आपको तभी समझ में आता है स्टूडेंट, बेटर तभी समझ में आएगा जब आप प्रीवियस वीडियो को अच्छे से वॉच किए रहते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में स्टूडेंट जो होता है कि प्रीवियस वीडियो आपको मिल जाएंगे, वहाँ पे एम्ब्रियो सैक का डेवलपमेंट जो होता है पूरा आपको बताया गया है स्टूडेंट, वह आप देख लीजिए। उसके बाद Double fertilization आपको बहुत ही ईजी वे में समझ में आ जाएगा। आइए फर्स्ट पॉइंट डिस्कस करते हैं। करा कि आफ्टर एंटरिंग द सिनर्जिड्स, जैसे ही क्या होता है स्टूडेंट कि सिनर्जिड्स में, ठीक है, पॉलन ट्यूब्स एंट्री करती है, तो उसके बाद क्या होता है, द पॉलन ट्यूब्स रिलीज करता है टू मेल गैमेट्स। कितने मेल गैमेट्स रिलीज करता है student, two male gametes release करता है। एक मेल गैमेट्स क्या करता है, साइटोप्लाज्म में चला जाता है, किसके, सिनर्जिड्स के साइटोप्लाज्म में चला जाता है। देखिए लिखा है cytoplasm of the synergids. One male gametes move toward the egg cells, यानी कि एक जो होता है स्टूडेंट नहीं सॉरी, देखिए क्या कह रहा है कि टू मेल गैमेट्स जो होता है रिलीज किए जाते हैं into the cytoplasm of the synergid. Synergids के साइटोप्लाज्म में दो मेल गैमेट्स जो होता है आपका पॉलन ट्यूब रिलीज करता है। एक जो होता है मेल गैमेट्स मूव करके किसमें चला जाता है स्टूडेंट, कि एग के पास चला जाएगा, ठीक है, एग सेल्स के पास। एंड दूसरा जो होता है स्टूडेंट क्या करता है कि वो चला जाता है पोलर न्यूक्लियाई के पास। लेकिन देखिए क्या है कि जो एग सेल्स के पास जाएगा वह फ्यूज करता है न्यूक्लियस से, जिसे आप क्या कर रहे हैं, सिंगैमी कह रहे हैं, और टू फॉर्म द जाइगोट बनाएगा, और ये जाइगोट क्या होता है आपका टू एन होता है, ठीक। यानी कि एक मेल गैमेट्स जो होता है स्टूडेंट सिनर्जिड्स से होते हुए आपके जो होता है कि कहाँ जाएगा, एग के पास जा रहा और एग से फर्टिलाइज करता है उसके न्यूक्लियस से, जिसको कह रहे हैं सिंगैमी कह रहे हैं, ठीक है। और क्या करेगा उसके बाद जो होता है जाइगोट का डेवलपमेंट कर लेता है, यानी कि जाइगोट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो पहला फर्टिलाइजेशन तो आपको यहाँ पे हो जा रहा है, ठीक है, फर्स्ट फर्टिलाइजेशन आपको देखने को मिल गया। सेकेंड देखिए क्या कर रहा, the other male gametes move toward the two polar nuclei. दूसरा देखिए यहाँ पे दो मेल गैमेट बना था स्टूडेंट, दूसरा जो मेल गैमेट था वह मूव करके चला जाता है पोलर न्यूक्लियाई के पास। जो हमारे पास दो पोलर न्यूक्लियाई थे, एम्ब्रियो सैक का स्ट्रक्चर आपके माइंड में होना चाहिए। अगर एम्ब्रियो सैक का जो होता है स्ट्रक्चर आपके माइंड में नहीं है, थोड़ा आपको समझने में प्रॉब्लम हो सकता है। कह रहा है कि two polar nuclei located in the central cells, यानी कि आपको पता है कि सेंट्रल सेल्स में दो पोलर न्यूक्लियाई थे, एक मेल गैमेट्स हमारा क्या करता है मूव करके वहाँ भी चला जाता है, एंड उससे क्या करता है पोलर न्यूक्लियाई से फ्यूज करता है, with them produce the tri triploids, जिससे क्या होता है स्टूडेंट ट्रिप्लाइड हो जाता है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस बना लेता है, जिसको आप पी ई एन कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं, पी ई एन कह रहे हैं, ठीक है, प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस हो गया आपका। उसके बाद कह रहा है कि as it involve the fusions of three haploids nuclei. आप देखिए जो तो आपका P E N question student, student जो होता है अधिकांश इससे पूछता है, पी ई एन देखिए हमेशा क्या होगा आपका थ्री एन्स होता है, ठीक है, जबकि डिप्लॉइड जाइगोट क्या होता है हमेशा टू एन होगा, ठीक है। Three haploid nuclei it is called the triple fusions, उसे आप क्या कहते हैं स्टूडेंट, ट्रिपल फ्यूजन्स कहते हैं, ठीक है। ट्रिपल फ्यूजन्स क्यों कह रहे हैं हम लोग, क्योंकि उसमें क्या है स्टूडेंट कितने फ्यूजन्स हो रहे हैं, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि उसमें जो होता है दो पोलर न्यूक्लियाई हो गया और एक जो होता है कि मेल गैमेट्स हो गया, ठीक। तो उसको आप क्या कर रहे हैं, ट्रिपल फ्यूजन्स कर रहे हैं। थ्री एन्स होता है यानी कि ट्रिप्लाइड कह सकते हैं, थ्री न्यूक्लियस होते हैं, यानी कि उसमें दो जगह फर्टिलाइजेशन हुआ। फर्स्ट जो होता है कि एक सेल से हुआ, दूसरा क्या किया है स्टूडेंट जो होता है मेल गैमेट गया किससे फर्टिलाइज कर गया है, पोलर न्यूक्लियाई से। अब जब पोलर न्यूक्लियाई से फर्टिलाइज कर गया तो आपका यानी कि दो बार फर्टिलाइजेशन हो रहा, इसीलिए हम इसको क्या कहते हैं, Double fertilization कहते हैं। देखिए लिखा है कि since two types of fusions, यहाँ पे देखिएगा नेक्स्ट कह रहा है कि since two types of fusions होता है जिसको आप सिंगैमी कह रहे थे या फिर ट्रिपल फ्यूजन्स कहते हैं, takes place in the embryo sac. आपको एम्ब्रियो सैक में जो होता है स्टूडेंट दो तरह का जो होता है फ्यूजन्स देखने को मिल रहा है। पहला क्या है सिंगैमी है, दूसरा क्या है ट्रिपल फ्यूजन्स होता है।
It is called the double fertilization. इसी के आपका क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसी को आप जो होता है कि Double fertilization कहते हैं। ठीक है स्टूडेंट, तो Double fertilization I think आपको समझ में आ गया होगा। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसको मैं ब्लैक कलर से होता है कि बोल्ड कर दिया हूँ। ठीक है स्टूडेंट, देखिए क्या है कि इसमें जो होता है कि पी ई एन आपसे पूछेगा, यानी कि प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस। उसके बाद देखिए एक पॉइंट और क्या है, जो आपका सेंट्रल सेल्स बचा रहता है, यहाँ पे आइए देखिए करा कि it is the unique to the flowering plants, यानी स्टूडेंट क्या है कि जो Double fertilization होता है, ठीक, Double fertilization होता है स्टूडेंट कि एनजियोस्पर्म जो होगा, जो एनजियोस्पर्म होता है, इस एनजियोस्पर्म का खास कैरेक्टर्स होता है कि इसमें Double fertilization आपको देखने को मिलते हैं। बीच में जो सेंट्रल सेल्स होता है स्टूडेंट, आफ्टर ट्रिपल फ्यूजन जब हो जाता है, become the primary endosperm cells बना लेता है। ये क्या बना लेता है, यानी कि जो सेंट्रल सेल्स था वह पीईसी बना लेता है। क्या बना लेगा, पीईसी, यानी कि प्राइमरी एंडोस्पर्म सेल्स बना लेता है और डेवलप करेगा and develop into the endosperm, और ये डेवलप करके क्या बना लेता है स्टूडेंट, एंडोस्पर्म का डेवलपमेंट कर लेगा और जाइगोट डेवलप करके क्या बना लेता है, कंप्लीट एम्ब्रियो बना लेता है। तो इस तरह से स्टूडेंट देख रहे हैं कि Double fertilization आपका कंप्लीट हो रहा है। उसके बाद आइए जो होता है स्टूडेंट क्या है, देखिए क्या है स्टूडेंट ना कि अगर जो होता है कि एनसीईआरटी का डायग्राम आपके माइंड में सेट है, जब तक डायग्राम आप नहीं समझेंगे, डायग्राम आपको नहीं पता रहेगा, तब तक जो होता है स्टूडेंट आपको प्रॉब्लम होंगे। और क्या स्टूडेंट कि अगर आप जो होता है कि नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई करना चाहते हैं, जैसे ही आप क्लास ट्वेल्थ का board एग्ज़ाम देते हैं उसी टाइम से होता है कि अगर आप जो होता है नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई करना चाहते हैं तो मेरा बात आप मान लीजिए स्टूडेंट जो होता है कि नीट के लिए जो होता है स्टूडेंट एनसीईआरटी को कम से कम एनसीईआरटी को कम से कम दो बार पी जाइए। दो बार जो होता है होल सिलेबस आपका फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, आपका Biology हो गया, तीनों जो होता है कि आपके कोर सब्जेक्ट हैं स्टूडेंट, मेन सब्जेक्ट हैं, तीनों को जो होता है कम से कम दो बार जो होता है स्टूडेंट अच्छे से एनसीईआरटी रिवाइज कर लीजिए। कोई जो होता है स्टूडेंट आपको रोक नहीं पाएगा नीट को क्रैक करने में। ठीक, अब देखिए क्या स्टूडेंट इस डायग्राम को समझिएगा, इसमें जो होता है कि आपका Double fertilization का ही डायग्राम इसमें बताया गया है। जैसे आप देख रहे हैं कि ये आपका सिनर्जिड सेल्स है, सिनर्जिड सेल्स आपको पता दो था, कितना था नंबर में, दो था। उसके बाद देखिए क्या पॉलन ट्यूब्स आता सिनर्जिड सेल्स से होते हुए, और उसके बाद जो होता दो गैमेट रिलीज कर रहा। ठीक है, इसको मैं यहाँ डिलीट कर दे रहा हूँ थोड़ा आपसे। देखिए आपको पता है कि पॉलन ट्यूब्स जो होता है स्टूडेंट क्या करता है, दो गैमेट रिलीज करता है। एक जो गैमेट्स होता है वह क्या करता है कि जो एग सेल्स था उस एग सेल से फर्टिलाइज करता है और जाइगोट बना लेता है। ठीक, क्या बना लेगा, जाइगोट बना लेगा। और ये जाइगोट क्या होता है आपका, टू एन होता है। ठीक है, उसके बाद आप देख रहे होंगे कि एक जो मेल गैमेट बचा था ये चला जाता है पोलर न्यूक्लियाई के पास, उस पोलर न्यूक्लियाई से फर्टिलाइज कर जाता है, ठीक है, और आपका प्राइमरी इंडोस्पर्म न्यूक्लियस बना लेता है, जो कि आपका थ्री एन होता है, यानी कि थ्री न्यूक्लियस होते हैं। तो दो बार आपका देख रहा है कि फर्टिलाइजेशन हो रहा है, इसलिए इसको हम क्या कर रहे हैं, Double fertilization कहते हैं, ठीक। उसके बाद जो बीच में आपका सेंट्रल सेल्स होता है, ये सेंट्रल सेल्स जो होता है डेवलप करके क्या बना लेता है स्टूडेंट, होता है कि primary endosperm cells बना लेता है, ठीक, और ये डेवलप करके जो होता है स्टूडेंट इंडोस्पर्म बना लेगा। उसके बाद आप देखिए जो एंटीपोडल सेल्स होता है, एंटीपोडल सेल डिजनरेट हो जाता है, ठीक। उसके बाद जो होता है कंप्लीट ये आपका जो होता है कि स्ट्रक्चर्स का फॉर्मेशंस हो रहा है। स्टूडेंट इसके बाद भी अगर आपको नहीं समझ में आता है प्रीवियस वीडियो जरूर देखिएगा। अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चन आ रहा, कोई डाउट है स्टूडेंट, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मैंने दो टॉपिक आज कवर किया। फर्स्ट जो होता है कि Double fertilization, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है स्टूडेंट। दूसरा क्या था आपका Artificial hybridisation, ठीक है। दोनों जो होता है टॉपिक आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। It's okay, thank you so much student. Channel को थोड़ा आप सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, मैक्सिमम कोशिश कीजिए स्टूडेंट जो होता है इसको शेयर करने के लिए।